आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये पहली बार हुआ है, karnataka ने पहले लॉकडाउन लगाया, सॉरी night curfew लगाया और उसके बाद इसको विड्रॉ कर लिया। 24 दिसंबर वेंसडे को night curfew लगा और कल ही की न्यूज है विड्रॉ कर लिया। आज 25 दिसंबर है, क्रिसमस है, क्रिसमस की बहुत बहुत बधाई आपको। अब दोस्तों मुंबई ने भी night curfew लगाया है। मैंने ये न्यूज तो कवर नहीं किया, लेकिन मुंबई ने भी 5 जनवरी तक night curfew लगाया है। उद्धव ठाकरे बोले कि मैं इस डिसीजन के खिलाफ हूं, लेकिन ऑफिशियल्स की मैं बात मान रहा हूं। karnataka सरकार ने भी ये किया। karnataka सरकार बी एस येदियुरप्पा चौथी बार अपने स्टेटमेंट से पलटे हैं। अब ये कितनी बड़ी बेइज्जती है ये आप खुद ही समझ सकते होंगे कि karnataka सरकार ने पहले तो इनके ऑफिशियल्स भी कह रहे हैं कि it is a very it's a very big embarrassment for us. ये एम्बैरेसमेंट है कि पहले night curfew लगा और फिर से ऑर्डर को विड्रॉ कर लिया। तो इस लेक्चर में हम दो चीजें जानेंगे। सबसे पहले तो night curfew के बारे में जानेंगे कि जब लगाया था तो उसमें क्या-क्या प्रोविजंस थे, ठीक है, क्या-क्या था। और उसके बाद सेकंड पार्ट में हम ये कवर करेंगे, सेकंड पार्ट इसी में ही है, मतलब अलग से नहीं बनाऊंगा, कि विड्रॉ क्यों किया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं और हमने Test Series लॉन्च कर दी है, अवेल करो यार, बहुत ज्यादा फायदा होगा। और फॉलो नहीं कर रहे हो तुम लोग, इंस्टा पे जाओ फॉलो करो। कोविड नाइनटीन, अच्छा बहुत बच्चे मुझसे बोल रहे थे सर आप झूठ बोलते हो, आप बोलते हो ट्रैवल करोगे तो आप ट्रैवल नहीं किए, ना ही आपने अपडेट डाली। मेरे भाई कहाँ से ट्रैवल करूँ कोविड नाइनटीन में, है ना। मैं आपको, अगर मैं ट्रैवल करूँगा आपको पाठ पढ़ाता घूमता हूँ कि सेफ रहो, काम हो तभी बाहर निकलो। तो बट मैं जनवरी फरवरी से ट्रैवल करने वाला हूँ, फरवरी को शायद मैं हिमाचल प्रदेश जाऊंगा, तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा, तो आप मुझे फॉलो करिए, अगर आपको मिलना हो तो आप मुझसे मिल सकते हैं। तो karnataka सरकार ने night curfew लगा दिया है स्टेट में, 24 दिसंबर से शुरू हो रहा है, यानी कि कल से शुरू हो गया। आज है 25 दिसंबर, क्रिसमस की बहुत बहुत बधाइयां। मुझे पता है मैंने बुद्धिज्म पे लेक्चर लिया है, मैंने जैनिज्म पे लेक्चर लिया है, सिखिज्म, हिंदुइज्म कवर किया, जुडाइज्म कवर किया है। दो रिलीजन बचे हैं, क्रिश्चियनिटी, और क्रिश्चियनिटी पे मैंने लेक्चर लिया लेकिन वो इनडायरेक्ट है, ठीक है, मतलब किसी लेक्चर में जब क्रिश्चियनिटी आई तो समझा दिया। और इस्लाम, मैं बहुत जल्द पैगंबर मोहम्मद और जीसस क्राइस्ट की लाइफ एंड टीचिंग्स आपके सामने लेके आऊंगा, मेरा वादा है आपसे। तो 24 दिसंबर यानी कि कल जो है वो कर्फ्यू लगा दिया। क्यों? नया कोविड आ गया है, हालत खराब है, म्यूटेट हो गया है, क्या हमको हो जाएगा, इसीलिए एहतियातन night curfew लगा दिया गया है। क्रिसमस की बहुत बहुत बधाइयां, क्रिसमस की बधाई देना तो भूल ही गया। तो karnataka ने क्यों night curfew लगाया है, देखो इसको समझो। यूके का कहना है कि शायद ये सितंबर में ही म्यूटेट कर गया होगा, ठीक है।
ऑस्ट्रेलिया, डेनमार्क में भी मे बी बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है, बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी क्या कि वहां पे भी न्यू स्ट्रेन है। पूरी दुनिया को हम एक एक को पकड़ के टेस्ट उसका कर नहीं सकते, उतनी बड़ी टेक्नोलॉजी हमारी नहीं है। मैं क्या आपसे कहना यह चाह रहा हूं कि हो सकता है ये न्यू स्ट्रेन पहले से ही सितंबर से अगर है, सितंबर अक्टूबर, तो इसका मतलब ये न्यू स्ट्रेन जो है वो दुनिया भर में हो, ये घूम रहा हो, लोग लोग इसको लेके घूम रहे हैं। दूसरी चीज ये है कि हमने 22 दिसंबर से लॉकडाउन लगाया, मतलब सॉरी फ्लाइट्स को बैन किया, लेकिन उससे पहले वालों का क्या भाई? दिसंबर में कैसे, वो तो 14 दिसंबर का मैट हैनकॉक जो है यूनाइटेड किंगडम के हेल्थ सेक्रेटरी, तब उन्होंने बताया ना, उससे पहले भी तो लोग ट्रैवल कर रहे थे इंग्लैंड से इंडिया या इंग्लैंड से पूरी दुनिया में। तो ये नया स्ट्रेन फैल सकता है, इसकी बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है। और जिस अगर सूत्रों की माने, जैसे कि यूके कह रहा है कि 70% ज्यादा इंफेक्शियस है, हालांकि अभी हम अभी इस पे रिसर्च ही चल रही है, अभी कुछ भी नहीं, साइंटिस्ट ने अभी ज्यादा कुछ कहने से मना कर दिया है कि हमको नहीं पता है कितना खतरनाक है, क्योंकि अभी हम इस पे रिसर्च ही कर रहे हैं। लेकिन एहतियात बरतना है। आप क्या कर सकते हैं? क्या आप डरने की जरूरत है? बिल्कुल नहीं। डरने की जरूरत तब है जब आप इररिस्पॉन्सिबल हो रहे हो। अब बहुत ज्यादा लोग कैजुअल हो गए, मैंने देखा है हद से ज्यादा कैजुअल, जब से वैक्सीन वैक्सीन हो गया तब से और ज्यादा कैजुअल हो गए हैं। मत हो, बिल्कुल भी मत हो जब तक वैक्सीनेट ना हो जाओ। वैक्सीनेट रहने के बाद भी कैजुअल मत रहो। तो कैजुअल मत रहो, जो कर रहे थे वही करो, सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क, ये सब बोल रहे हैं, बचे रहोगे। कोई भी स्ट्रेन चाहे कितना बड़ा हो, छू भी नहीं सकता आपको। और नया मास्क, यूज्ड मास्क मत पहनो, यूज्ड मास्क की एफिशिएंसी जो है ना चार चालीस परसेंट से कम हो जाती है, ठीक है, तो ज्यादा पॉसिबिलिटी होती है। तो यूज्ड मास्क तीन चार बार पहन लिया ठीक है, बार बार मत पहनो। तो जो नया स्ट्रेन आया है, इसीलिए karnataka ने, karnataka सरकार ने वेंसडे को लॉकडाउन लगा दिया, Night Curfew लगा दिया। 24 दिसंबर से 2 जनवरी गया, न्यू ईयर का सेलिब्रेशन गया, वो भी karnataka बैंगलोर में। बैंगलोर में तो गजब मेट्रो सिटी है भैया, बैंगलोर में तो भयानक सेलिब्रेशन होता है। कर्फ्यू कब तक रहेगा? रात 11 बजे से सुबह 5 बजे तक। Night Curfew है ना ये। कुछ एक्सपर्ट्स का कहना है कि Night Curfew का कंसेप्ट ही नहीं समझ में आता, रात में निकलता कौन है, रात में क्यों कर्फ्यू लगा रहे हो? तो अनाउंसमेंट जो है वो जो सीएम है वहां के, बी एस yediyurappa, karnataka हिस्ट्री मैंने कवर किया, वैसे आपको बता दूं चीफ मिनिस्टर्स की बायोग्राफी मैंने कवर किया, आप देख लीजिएगा। तो Night Curfew जो है वो सीएम ने ही अनाउंस किया, रिपोर्टर्स को बताया कि हमने कमेटी से डिस्कस किया है, कमेटी ने यही सुझाव दिया है कि आप Night Curfew जो है वो लगा दीजिए, तो हमने लाइट Night Curfew जो है वो लगा दिया। अब क्या क्या होगा Night Curfew में? देखिए, एसेंशियल सर्विस मिलती रहेंगी, मेडिकल स्टोर खुला रहेगा, डरने की जरूरत नहीं है। और बाकी जितनी भी दुकानें हैं वो बंद हो जाएंगी, ठीक है। फिर karnataka के chief secretary T M Vijay Bhaskar ने यह बोला है, इंडिविजुअल्स रात 11 बजे से सुबह 5 बजे तक बिल्कुल भी नहीं निकल सकते। तो नाइट आउट का प्लान कर रहे हो ना, कैंसिल कर देना, वरना पुलिस के फिर समझ रहे हो ना। एसेंशियल सर्विस मिलती रहेगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। मूवमेंट ऑफ गुड्स, गुड्स पे अगर रोक लगा दी, जैसे अभी हमने रोक लगाई थी, बैंड बज गई थी भारत की, फर्स्ट क्वार्टर सेकंड क्वार्टर में वो नेगेटिव ग्रोथ हुई, हालत खराब हो गई। तो फिलहाल देखिए ट्रक्स जो है ना वो रात में ही चलते हैं, रात में उनका मेन मूवमेंट होता है। तो गुड्स मतलब जो ट्रक्स हैं, व्हीकल्स हैं या कैरियर्स हैं, इंक्लूडिंग एम्प्टी व्हीकल्स, उन पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं। इनफैक्ट बस भी प्रॉपर ऑपरेट करेगी। यहां पे जो टीएस लता है, public relations officer Karnataka state road transport transport corporation की, उन्होंने बोला है कि बस जो है जैसे यूजुअल चलती है वैसे ही चलेगी, तो डरने की जरूरत नहीं है। अब इससे पहले हम और जाने, 12,300 सब्सक्राइबर है, यही मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है, इसी को ही आप ज्वाइन करिएगा। अब कुछ लोग नाइट शिफ्ट में काम करते हैं, कुछ लोग क्या आईटी इंडस्ट्री में, तो मेरे तो बहुत सारे फ्रेंड्स हैं जो इंजीनियर्स हैं, वो नाइट शिफ्ट में काम कर रहे हैं। वो अपने बॉस से बोलते रहते हैं कि डे लगवा दो, डे लगवा दो, बहुत सुनता ही नहीं है। तो अब उनके लिए क्या होगा? देखो, जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं, कंपनीज हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो नाइट में अपने ऑपरेशंस कंडक्ट करवाती हैं, वो कर सकती हैं। शर्त यह है कि अगर 100 लोग काम करते थे तो 50 काम करेंगे, यानी कि 50% स्टाफ जो है वो इनका रिड्यूस हो गया है, ठीक है। अब इसके लिए भी आपके पास वैलिड आईडी कार्ड होना चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि बिना आईडी के आप निकल गए हैं तो जो ऑर्गेनाइजेशन आपको, जैसे किसी भी, जैसे एचसीएल में आप काम कर रहे हैं तो एचसीएल का आईडी कार्ड हो। इंडस्ट्रीज और फैक्ट्रीज जो चौबीसों घंटे काम करती हैं वो बिल्कुल फंक्शन करेंगे विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन, यानी कि इंडस्ट्रीज फैक्ट्रीज इनको छूट दी गई है। क्यों? इकोनॉमी पे जरा सा भी बल ना आए, इकोनॉमी गिरे ना। पब्लिक ट्रांसपोर्ट का क्या? कैब, ट्रांसपोर्ट, ऑटो, गाइडलाइंस के हिसाब से जो movement long distance night bus है, trains, flights, they are permitted. Train functional रहेंगी, बस, बस अभी मैंने बताया, टीएस लता ने बोले कि बस जो है वो चलेंगी, कैब्स भी चलेंगी, to to and fro movement of taxis and auto भी परमिटेड है, ठीक है। अब उन, अरे यार ये तो चलिए कोई बात नहीं, कि उनका क्या, जो karnataka में आ रहे हैं उन पैसेंजर्स का क्या? देखिए, जो पैसेंजर्स karnataka में आ रहे हैं किसी दूसरे देश से, अगर वो कोविड नाइनटीन नेगेटिव रिपोर्ट के साथ आ रहे हैं तब तो ठीक है, नहीं आ रहे हैं तो उनको टेस्ट करवाना जो है वो जरूरी है। सर्कुलर में यह लिखा हुआ है कि जो रिटर्नीज हैं, जैसे मान लो कोई दूत इंग्लैंड में गया कोई, अब उसको karnataka आना है, तो उनके पास नेगेटिव सर्टिफिकेट होना चाहिए और वो तीन दिन पहले बहत्तर घंटे के बहत्तर घंटे का ही हो, मतलब बहत्तर घंटे आपने पहले टेस्ट करवाया हो, उससे ज्यादा चार पांच दिन पहले की अगर आप नेगेटिव रिपोर्ट लेके जा रहे हैं उसको नहीं माना जाएगा। तो 72 आवर्स का सर्टिफिकेट आपका होना चाहिए from the time of departure. नहीं है तो बेटा मैंडेटरी टेस्ट होगा। रिस्ट्रिक्शंस क्या हैं जो यूके से आ रहे हैं या यूके जा रहे हैं? देखो, अगर 25 नवंबर से 22 दिसंबर जो भी यूके से आए हैं, जो आए हैं इस बीच 28 दिन का कंपलसरी क्वारंटीन है, मतलब घर से बाहर नहीं निकल सकते। हेल्थ ऑफिशियल्स जो है शुरुआत के दो हफ्ते यानी कि 14 दिन, टोटल चार हफ्ते हो गए, चार हफ्ते तक अगर आप 25 नवंबर से 22 दिसंबर के बीच में यूके से karnataka आए हैं तो आपको चार हफ्ते तक घर में ही रहना पड़ेगा। क्वारंटीन है, कंपलसरी क्वारंटीन है, आप निकल नहीं सकते। हेल्थ ऑफिशियल शुरुआत के दो हफ्ते आपकी सारी जो जरूरत है उसको पूरा करेंगे और उसके बाद जो है they will have to voluntary strict themselves at home. शुरुआत के दो हफ्ते हेल्थ केयर्स मतलब हेल्थ ऑफिशियल्स, उसके बाद आपको घर पे रहना पड़ेगा। अब सेकेंड पार्ट पे आते हैं। थर्सडे को इन्होंने night curfew विड्रॉ कर लिया। क्यों? इसलिए यू टर्न ले लिया तीन दिन के अंदर, मतलब सेकेंड यू टर्न लिया है। चार बार बी एस येदियुरप्पा जो है वो अपने डिसीजन से पलट गए हैं। तो अब ऐसा हुआ है, तीन दिन में सेकंड यू टर्न मारा है। इन्होंने बोला है, देखिए जब ये डिसीजन लिया, महाराष्ट्र में भी बहुत लोग गुस्से में थे और karnataka में भी बहुत लोग गुस्से में थे। इंडस्ट्रियलिस्ट हो गया, पॉलिटिशियंस हो गए और जितने भी ग्रुप्स हैं, बिजनेसमैन हो गए, कि ये बहुत ही बेकार डिसीजन है। अब बी एस येदियुरप्पा भाई डेफिनेटली प्रेशर में आके उन्होंने ये वापस ले लिया। उन्होंने बताया कि ऐसा है, पहले हमने ये जो सब हुआ है night curfew जब हमने अनाउंस किया था ताकि जो नया कोरोना स्ट्रेन है उसको हम कर्टेल कर सके, उसके बाद जब फीडबैक हमको पब्लिक से मिला तो हमने री एग्जामिन किया और फिर कैबिनेट कोलीग्स और सीनियर ऑफिशियल्स के साथ कंसल्ट किया और यह डिसीजन लिया कि हम इसको विड्रॉ ही कर लेते हैं। ये चीफ मिनिस्टर ऑफिस से स्टेटमेंट आया है। अब पब्लिक क्या करे, अंडरटेक सेल्फ रेगुलेशन, खुद से ही वो अपने आप को क्वारंटीन करे, मास्क पहने, सोशल डिस्टेंस का पालन करे, अननेसेसरी ट्रैवल ना करे और सरकार की गाइडलाइंस को फॉलो करे। मतलब पूरा यू टर्न मान लिया है, मार लिया है। अब देखिए, हम तो इसमें कुछ नहीं कहेंगे ज्यादा, हम बिल्कुल भी इसमें हस्तक्षेप नहीं करेंगे क्योंकि फिर पॉलिटिकल हो जाएगा ये। लेकिन एक बार डिसीजन लिया, या तो पहले आप डिसीजन लेते नहीं, डिसीजन लेके वापस लेना दोस्तों ये बहुत ही, ये बहुत बड़ी बेइज्जती होती है सरकार के लिए, है ना। फिलहाल जो है सो है, खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ।